हेलो एवरीवन, स्वागत है आपको इन्फॉर्मेशन होस्ट में। आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे एक TP-Link के राउटर के बारे में, जिसका मॉडल नंबर है डब्ल्यू आर एट फोर्टी एन। इस राउटर के सारे फीचर्स के बारे में हम बात करेंगे। तो यह है वो TP-Link का राउटर जिसका अनबॉक्सिंग करेंगे और सारे फीचर्स के बारे में हम जानेंगे। तो इसे मैं यूज़ करने वाला हूं एज ए सेकेंडरी राउटर। हमारे मेन राउटर से अराउंड 70 टू 80 मीटर्स का लेंथ है। थ्रू लैन केबल के मैं इसे कॉन्फ़िगरेशन करने वाला हूं। जो कॉन्फ़िगरेशन का टाइप होगा वो हमारा डायनामिक के थ्रू हम इसे कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। तो चलें बिना टाइम वेस्ट के इसे हम अनबॉक्सिंग करते हैं, फिर इसके फीचर्स के बारे में जानेंगे, फिर मैं लाइव इसे कॉन्फ़िगरेशन डायनामिक आईपी के थ्रू करके आपको बताने वाला हूं। तो चलें बिना टाइम वेस्ट के इस राउटर को हम अनबॉक्सिंग करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इस राउटर के कॉन्फ़िगरेशन पोर्ट के बारे में। यहाँ आपको 5 पोर्ट्स मिल जाएंगे कॉन्फ़िगरेशन के लिए। जो पहला ब्लू कलर का पोर्ट है ये वैन पोर्ट है, और जो बाकी 4 ऑरेंज कलर के हैं वो लैन पोर्ट हैं, जिसके थ्रू टीवी या फिर और भी मल्टीपल राउटर आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं ये राउटर आपको कितना मैक्सिमम स्पीड प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये राउटर आपको मैक्सिमम 300 स्पीड प्रोवाइड कर सकता है। बाकी डिपेंड करेगा कि आपने कितना स्पीड आपके आईएसपी से लिया है। और यहाँ एक छोटा सा बटन आपको मिल जाएगा जिसे आप यूज़ करके राउटर को रीसेट कर सकते हैं, या फिर डब्ल्यूपीएस का ऑप्शन भी आप यूज़ कर सकते हैं। राउटर को कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए आप मोबाइल या फिर लैपटॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं। लैपटॉप के लिए आप इस लैन केबल को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप स्मार्टफोन से कॉन्फ़िगरेशन करना चाहते हैं तो यहाँ आपको एसएसआईडी और पासवर्ड मिल जाएंगे, जिसके थ्रू आप राउटर को कॉन्फ़िगरेशन कर पाएंगे। तो इस राउटर को मैं यूज़ करने वाला हूँ एज ए सेकेंडरी राउटर और इसे कॉन्फ़िगरेशन करने वाला हूँ थ्रू स्मार्टफोन के, ताकि जिनके पास लैपटॉप नहीं है वो भी स्मार्टफोन के थ्रू राउटर को कॉन्फ़िगरेशन कर पाएं। तो चलें बिना टाइम वेस्ट के राउटर को हम कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। तो अभी हम इस राउटर को as a secondary router configuration करेंगे। आप ये देख सकते हैं जो रेड कलर का लैन केबल है ये हमारे मेन राउटर से कनेक्ट होकर आया है एक दूसरे रूम को। ओके, तो ये हमारा पावर अडेप्टर है, यहाँ हम इंसर्ट कर लेंगे। उसके बाद इस राउटर को हम डायनामिक आईपी के थ्रू सेकेंडरी राउटर की तरह यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम इस राउटर का भी आईपी एड्रेस चेंज कर लेंगे और इसका एसएसआईडी और पासवर्ड जो सेट करना होगा वो कर लेंगे। उसके बाद इसे डायनामिक आईपी के थ्रू कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। तो अब हम राउटर को कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। सबसे पहले हम अपना वाईफाई ऑन कर लेंगे और यहाँ देखेंगे हमारा TP-Link। आप ये देख सकते हैं ये हमारे TP-Link के राउटर का एसएसआईडी, इस पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ आपको डिफ़ॉल्ट पासवर्ड राउटर का मिल जाएगा। यह है हमारा डिफ़ॉल्ट पासवर्ड 48। हम यहाँ पर पासवर्ड इंसर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ हमारा जो TP-Link का राउटर है आप ये देख सकते हैं ये कनेक्टेड हो गया है। तो अभी हम इसे कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। सिंपली जो सेटिंग का आइकन है इस पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर मैनेज राउटर पर आपको क्लिक करना है। मैनेज राउटर पर जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ आपको सेटिंग ओपन हो जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी पासवर्ड आप रखना चाहते हैं एडमिन पासवर्ड वो आप रख सकते हैं। ओके, तो सिंपली मैं यहाँ पर एक एडमिन पासवर्ड रख देता हूँ।
और स्टार्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो हमारा जो एडमिन पासवर्ड था वो अभी यहाँ पे सेव हो चुका है। उसके बाद हम अभी चेक करेंगे हमारा आईपी एड्रेस। ओके, सबसे पहले आपको चेक करना है आपके आईपी एड्रेस को। नेक्स्ट पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आना है नेटवर्क पर। ओके, नेटवर्क जैसे आएंगे यहाँ पर आपको चार ऑप्शन आ जाएगा। आपको लैन पर यहाँ पर क्लिक करना है। लैन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आईपी एड्रेस का ऑप्शन शो करेगा। यहाँ पर आईपी आपको चेंज कर देना है। आपका जो मेन राउटर का आईपी एड्रेस है वो यहाँ पे सेम नहीं होना चाहिए। ओके, तो मैं यहाँ पे सिंपली कोई भी एक आईपी ले लेता हूँ, सिक्स ज़ीरो वन यहाँ पे आईपी ले लेता हूँ और सेव पर यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सेव पर क्लिक करने के बाद यहाँ ओके पर क्लिक करूँगा। हमारा राउटर रिबूट होने के बाद हमारा जो आईपी है वो न्यू आईपी सेव हो जाएगा। ओके, सिंपली आपको वेट करना है, तब तक आपके राउटर को ना ही ऑफ करना है ना ही मोबाइल को। ओके, सिंपली ये टाइमिंग पूरा होने तक आपको वेट करना है। तो यहाँ जो हमारा राउटर है उसका आईपी एड्रेस चेंज हो चुका है। तो सिंपली हम इसे रिफ्रेश करते हैं, ये नहीं आ रहा है क्योंकि आईपी इसका चेंज हो चुका है। तो फिर से हम यहाँ से रिकनेक्ट कर लेंगे हमारे राउटर को और उसके बाद फिर से हम सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाके मैनेज राउटर पे जाएंगे। ओके ना, तो यहाँ से फिर से सेटिंग पर क्लिक करना है, मैनेज राउटर पर क्लिक करना है। हमने जो एडमिन पासवर्ड दिया था ना, वो पासवर्ड को आपको यहाँ पर रीटाइप करना है। ओके, तो पासवर्ड हम यहाँ टाइप करके लॉगिन पर हम क्लिक कर देंगे। फिर से हम आ जाएंगे वेब पेज पर और हमारा जो आईपी एड्रेस है आप ये देख सकते हैं वो यहाँ पे चेंज हो चुका है, सिक्स वन हो चुका है। तो अभी हम चेंज करेंगे हमारा राउटर का एसएसआईडी और पासवर्ड। ओके, तो एसएसआईडी पासवर्ड चेक करने के लिए आपको चेंज करने के लिए आपको जाना है वायरलेस पर और वायरलेस पर आप जाएंगे, यहाँ देख सकते हैं ये हमारा एसएसआईडी वायरलेस नेटवर्क नेम है। इसे हम यहाँ पे चेंज कर लेंगे। आप जो भी रखना चाहें यहाँ पर रख सकते हैं। मैं यहाँ पे रख देता हूँ ए के ग्रुप। ओके, यहाँ एस एस I D रख लेता हूँ और यहाँ सेव पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही सेव पर क्लिक करूँगा हमारा जो एस एस I D है वो सेव हो जाएगा। अब ये देख सकते हैं हमारा जो एस एस I D है यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो सिंपली फिर से हमें इस पर क्लिक करना है और उसके बाद इसे फिर से हमें रिकनेक्ट करना है। तो ये हमें दोबारा पासवर्ड पूछता है, तो हमारा जो पासवर्ड है राउटर का डिफ़ॉल्ट वो हम यहाँ पे फिर से दे देंगे। ओके, हमारा डिफ़ॉल्ट पासवर्ड था four six seven four six zero two three और कनेक्ट पर क्लिक कर देंगे। हमारा जो राउटर है वो फिर से कनेक्टेड हो जाएगा। तो सिंपली राउटर को हम यहाँ पे रख लेते हैं और फिर से हम इस राउटर का कॉन्फ़िगरेशन करते हैं।
फिर से हमको सेटिंग पर क्लिक करना होगा, मैनेज राउटर पर जाना होगा। तो हम यहाँ पर पासवर्ड इंसर्ट कर लेंगे जो हमने पासवर्ड सेव किया था। ओके, तो सिंपली मैं यहाँ पर पासवर्ड दे देता हूँ और यहाँ लॉगिन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे हमने यहाँ लॉगिन पर क्लिक किया, आप ये देख सकते हैं हमारा वेब पेज फिर से ओपन हो चुका है और इंटरनेट का सिंबल आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पर कनेक्टेड नहीं है। ओके, सिंगल डॉट आपको यहाँ पे नज़र आ होगा। सिंगल डॉट का मतलब है कि इंटरनेट हमारे हमारे मोबाइल पे नहीं है। ओके, तो सिंपली इसे कनेक्ट करने के लिए हम जाएंगे, पहले पासवर्ड हमारा चेंज कर लेंगे राउटर का। वायरलेस सिक्योरिटी पर आ जाएंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो भी पासवर्ड आप रखना चाहते हैं आपके राउटर का यहाँ पे रख सकते हैं। ओके, तो सिंपली यहाँ पर मैं पासवर्ड रख देता हूँ सेम जो हमने हमारा एस एस I D पे रखा है। ओके, हमने ये पासवर्ड रख लिया है और पासवर्ड को सेव करने के लिए आपको नीचे आना है, यहाँ पे सेव पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो पासवर्ड है वो सेव हो जाएगा। सेव हो जाने के बाद आप ये देख सकते हैं यहाँ से डिस्कनेक्ट हो गया है। आपको फिर से यहाँ पर रिकनेक्ट कर लेना है आपके राउटर से। ओके, एक एक ग्रुप का जो हमारा एस एस I D है इस पर हम फिर से क्लिक करके इसको हम कनेक्ट कर लेंगे और जो पासवर्ड था वो हम यहाँ पे दे देंगे और कनेक्ट पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ अभी हमने जो हमारा राउटर का S S I D, password और I P address हमने चेंज कर लिया है। अभी हम इस पर इंटरनेट कनेक्शन का कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। ओके, और हमारा ये जो केबल है वाईफाई से कनेक्टेड है। ओके, हमारे मेन राउटर से जो कनेक्टेड है इसको हम राउटर के वैन पोर्ट पर कनेक्ट करेंगे, ठीक है ना, ये जो ब्लू वाले पर, ठीक है ना, ये ब्लू वाले वैन पोर्ट पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे ब्लू वाले पे हमने यहाँ पे कनेक्ट कर लिया है इस रेड केबल को। ओके, उसके बाद अभी हम इसका डायनामिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। तो सिंपली इसे हम यहाँ पे रख लेते हैं। आप ये देख सकते हैं जैसे ही हमने आईपी एड्रेस चेंज कर कर उस रेड केबल को हमारे वैन पोर्ट से इंसर्ट किया तो हमारा जो राउटर है वो ऑटो डिटेक्ट होके यहाँ पे कनेक्शन आ गया। आप ये देख सकते हैं डबल यहाँ पे ब्लिंकिंग हो रहा है, इसका मतलब हमारा जो राउटर है वो ऑलरेडी कॉन्फ़िगरेशन हो चुका है। तो सिंपली अगर आपके केस में अगर नहीं होता है तो सिंपली फिर से आपको जाना है राउटर मैनेज पर। ओके, राउटर मैनेज पर आपको जाने के बाद फिर से आपका जो पासवर्ड आपने एडमिन यहाँ पे दिया होगा यहाँ पर आपको दे देना है और लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे फिर से आप टीपी लिंक के वेब पेज पर आ जाएंगे। आपको यहाँ पे नेटवर्क पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे वैन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है ना। उसके बाद आप यहाँ पे आ जाएंगे। अगर यहाँ पर डायनामिक सेव नहीं है तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, डायनामिक पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे डिटेक्ट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर ये ऑटो डिटेक्ट कर लेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक करना है। जैसे आप सेव पर क्लिक करेंगे आपका जो इंटरनेट है वो कनेक्टेड हो जाएगा। डायनामिक आईपी जो है ये ऑटोमेटिकली आईपी अरेंज कर लेता है और ये ऑटोमेटिकली सारे डिवाइस को भी आईपी सेंड करता है। ओके, तो ये रहा आई डायनामिक आईपी का कॉन्फ़िगरेशन।
तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट जरूर करें, ताकि ऐसे इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो हम आप सभी तक हमेशा लाते रहें।